हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल पे। आज हम बनाएंगे शर्ट कॉलर की स्टिचिंग कैसे होती है। शर्ट कॉलर की कॉलर की कटिंग हमने इससे पहले एक शॉर्ट वीडियो डाली है, आज जाके ज़रूर से देख लीजिएगा जिसने नहीं देखी है। तो इस तरह से आप जो कटिंग हमने की थी बुकरम पे, उससे एक्स्ट्रा कपड़ा आप ले लेंगे डबल, और उसको इस तरह से बिछा के उसके ऊपर आप जो आपने जो कॉलर कट किया उसको रख लेंगे और आपको एक साइड छोड़ के इस तरह से तीनों साइड स्टिचिंग लगा लेनी है। अगर पेस्टिंग पेपर है तो आपको बुकरम के ऊपर से लेने की ज़रूरत नहीं है, पेस्टिंग पेपर से ऊपर लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये बुकरम है तो मुझे इसके ऊपर भी सिलाई लेनी पड़ेगी। और इस तरह से आप उतार लेंगे और छोटे छोटे कट दे देंगे और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको निकाल देंगे और इसको कट लगाते हुए आप पलट लेंगे पूरी कॉलर को। अगर आपके पास कोई नुकीली चीज़ है तो उससे पलट लीजिए, अदरवाइज़ जो जिसमें हम रील लगाते हैं मशीन के ऊपर ही जो नुकीला होता है उससे आप इसको निकाल लें, कॉर्नर जो है उसके निकाल लें। तो मैं जो जहाँ पे अपनी रील लगी होती है उससे उसकी हेल्प से ये कॉर्नर निकाल लूँगी। और इस पर आप आयन कर लें अच्छे से, मैंने अभी आयन नहीं की है। और अगर आप चाहें तो इसके ऊपर से सिलाई लगा सकते हैं। अब बात आती है जो हमने बैंड पट्टी कट की थी शर्ट कॉलर की, उस पे उसके नीचे आप इससे एक्स्ट्रा कपड़ा ले लेंगे। जो बैंड पट्टी है उससे एक्स्ट्रा कपड़ा लेके आप इस तरह से सिलाई कर देंगे, उसको जोड़ लेंगे। तो ये देखिए आपको दिखा देती हूँ मैं किस तरह से आपको जोड़ना है। तो इसके नीचे मैंने कॉलर को सीधा करने के बाद तो जो बैंड पट्टी थी उसके नीचे मैंने कपड़ा लगाया है, आधा आधा इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए आप और इस तरह से अटैच कर दीजिए। जो हमारा एक्स्ट्रा कट जो था वहाँ तक हमने लगानी है। देखिए ये कट हमारा आ गया, यहाँ तक हमने लगानी है। और अब इसको मोड़ना कैसे है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो छोटे छोटे कट यहाँ भी आप लगा दीजिए, यहाँ पे हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे। अब देखिए एक एक कपड़ा जितना हमारी बुकरम है, यानी कि जितनी हमारी बैन है, इतना ही कपड़ा जो हमने नीचे लगाया था इतना ही लेके इसके नीचे रख देंगे, यानी कि इसके उल्टी साइड, दूसरी साइड जो हमारी कॉलर की, और यहाँ से हम स्टिच लेंगे। यहाँ से पेन कॉलर जमा जो हमारी हमने जहाँ पे शेप दी थी, राउंड शेप दी थी, और जहाँ पे कट था वहाँ पे आके फिर से सिलाई शुरू कर देंगे। जो नीचे हमने कपड़ा लगाया है वो इसके साथ अटैच हो जाएगा। क्यों हमने अलग से लगाया उसको? फिनिशिंग लाने के लिए। हम एक साथ भी लगा सकते थे। तो ये देखिए इसमें कॉलर में बहुत फिनिशिंग आएगी इससे। यहाँ पे आके स्टॉप हो थोड़ा और इसी तरह से राउंड दे, राउंड स्टिचिंग देते हुए उतार लेंगे। यहाँ पे यहाँ पे हमारी मेरा धागा थोड़ा निकल गया, मैं इसको कर लेती हूँ कंप्लीट। और अब इसमें भी कट लगा के आप जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको निकाल दीजिए। अब देखिए इसको जब आप पलटेंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपकी जो है कॉलर बन के रेडी होगी। आप चाहें तो यहाँ पे एक सिलाई और लगा लें। पूरी पे लगा सकते हैं आप चारों तरफ़ सिलाई ऊपर से। मैंने अभी नहीं लगाई है। तो ये देखिए, नहीं, ना लगाने के बाद भी मेरी कॉलर इतनी अच्छे से जम गई है। तो ये ध्यान दे, कोई कपड़ा इसके साथ ना मोड़े, इसमें कपड़ा आ गया है। इसको फिनिशिंग दे दूँगी मैं और एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको भी निकाल दूँगी। तो ये सबसे आसान तरीका होता है हमारी शर्ट कॉलर को जोड़ने का। बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये कॉलर बन के रेडी हुआ है। I hope आपको समझ में आया होगा और इसका जो लुक है वो बहुत ही बेहतरीन आया है। यहाँ पे जब आप स्टिचिंग लगा लेंगे तो ये उभरा हुआ नहीं दिखेगा। ये कुछ बाद में लगाऊँगी मैं स्टिचिंग, ये कुछ इस तरह से बन के रेडी होगी आपकी जो शर्ट कॉलर है। तो कैसी लगी आज की ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएँ, आपको समझ में आया नहीं।